नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने channel study for RAS and IAS में। आज का हमारा जो वीडियो है वो आर एस प्रीलिम्स का जो पाठ्यक्रम है यानी syllabus है उसके अंतर्गत सेकंड वीडियो है। इससे पहले फर्स्ट वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ जिसके अंदर राजस्थान के संत और संप्रदाय हमने पढ़ लिए हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के अगर टाइप करेंगे आर एस प्रीलिम्स तो वहाँ पर आपको ये वीडियो उस प्लेलिस्ट के अंतर्गत दिख जाएगा। तो ये दो पार्ट में वीडियो है राजस्थान के संत और संप्रदाय, उसको ज़रूर से देखिएगा और फिर नेक्स्ट वीडियो जो आज हम पढ़ने जा रहे हैं उसको आप पढ़िएगा। तो आज हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपके इस टॉपिक के ऊपर है, राजस्थान के स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताएँ, किले एवं स्मारक। तो एक टॉपिक हमारा कंप्लीट हो चुका है, लोक देवता मैं इससे पहले ही पढ़ा चुकी हूँ आपको, वो भी आपको उस प्लेलिस्ट में जाकर के आप देखेंगे तो मिल जाएगा। आज का हमारा वीडियो होगा राजस्थान के स्थापत्य कला की प्रमुख विशेषताओं के ऊपर, जिसमें हम पढ़ेंगे किले। और ये जो किले हैं इनको हम तीन वीडियोस के अंतर्गत कंप्लीट करेंगे। आज इसका पहला वीडियो है, इसको ध्यान से पढ़िएगा। मैंने पूरी कोशिश की है कि जितने भी फैक्ट्स हैं वो मैं एक ही जगह कंपाइल कर दूं आप लोगों के लिए, ताकि आपको कहीं दूसरी जगह किसी किताब में किसी भी फैक्ट को देखने की, पढ़ने की कोई आवश्यकता ना रहे। प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से आपका syllabus पूरी तरीके से यहाँ पर कवर करवाने की मेरी कोशिश रहेगी, ठीक है। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और वीडियो स्टार्ट करते हैं। और वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी सूचना मैं आपको देना चाहूँगी कि Telegram channel study for R S and I S उसको ज़रूर से ज्वाइन कीजिए। वहाँ पर आपको अपने एग्ज़ाम से रिलेटेड काफ़ी सारी चीज़ें जो है अवेलेबल हो जाएंगी। तो जितने भी आर्टिकल्स जो मैं लिखती हूँ, जो कई प्रतिष्ठित अखबारों में पब्लिश होते हैं, वो आपको वहाँ पर मिलेंगे। उसके अलावा जो भी बुक्स हैं, एन सी ई आर टी किताबें हैं, वो भी आपको अवेलेबल होंगी। तो ज़रूर से उस चैनल को ज्वाइन कीजिए। क्रोनोलॉजी है उसकी पी डी एफ भी आपको वहाँ अवेलेबल होगी। तो उस चैनल को ज्वाइन कीजिए, study for R S नाम से जो चैनल है उसको ज्वाइन कीजिए और इन सभी को आ, मतलब इन सभी सुविधाओं का आप लाभ लीजिए, that I mean. Now next है राजस्थान के दुर्ग, और इसके इससे संबंधित देखिए दोस्तों कैसे सवाल पूछे जाते हैं। पहले हमको पैटर्न थोड़ा सा पता होना चाहिए। प्रीलिम्स के अंदर बहुत फैक्चुअल क्वेश्चन पूछते हैं वो लोग, जैसे कि आरपीएससी के अदर पेपर आप देखेंगे तो बेसिकली वैसे ही सवाल ये लोग यहाँ पर भी पूछते हैं। लेकिन देखिए आरएस में और अदर एग्जाम्स में अंतर ये है कि अगर आप अदर एग्जाम्स को देखेंगे तो वो लोग बहुत माइन्यूट डिटेल में जाते हैं, बहुत ट्रिवियल फैक्ट वो पूछ लेंगे। जैसे कहीं पे नौ बुर्ज हैं तो वो नौ पूछ लेंगे कि कितने बुर्ज हैं, ये भी पूछ लेंगे, ठीक है, किस किले में कितने बुर्ज हैं वो भी पूछ लेंगे। लेकिन आरएस में इतना पर्टिकुलर होकर वो लोग कोई चीज़ को नहीं पूछते हैं। वो बेसिक सी सामान्य सी जानकारी अगर आपको है तो आप उस सवाल को हल कर लेंगे, ऐसा उसमें फैक्ट पूछा जाता है, क्योंकि उनको पता है कि syllabus बहुत ज़्यादा है, एक एक माइन्यूट डिटेल नहीं पढ़ी जा सकती है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन वो लोग नहीं पूछते हैं। तो उस हिसाब से आ, हम क्योंकि कि कुछ कह भी नहीं सकते कि आरपीएससी है, कैसा सवाल कब दे दे या कौन सा एग्ज़ाम आपको फेस करना पड़ जाए, तो हमारे वीडियो के अंदर जितने भी फैक्ट जो भी एक किले से संबंधित हो सकते हैं वो आपको मिलेंगे और इतने ल्यूसिड फॉर्म में होंगे ताकि आपको याद भी हो जाए, कोई बर्डन दिमाग पे ना रहे। तो यही मेरा उद्देश्य है। तो राजस्थान के दुर्गों के अंदर देखिए फ्रेंड्स, एक होता है दुर्ग, एक होता है आपका किला और एक होता है आपका गढ़, ठीक है। इन तीनों में डिफरेंस क्या है? देखिए, दुर्ग जो है सबसे उत्तम श्रेणी का होता है और दुर्ग को जो है पूरे साम्राज्य के संरक्षण के लिए, प्रोटेक्शन के लिए और अपनी शक्ति के प्रदर्शन के लिए ही एक राजा बनाया बनाया करते थे, ठीक है। अपने शासन का प्रदर्शन करने के लिए, शक्ति का प्रदर्शन करने के लिए ही दुर्ग का निर्माण किया जाता था। किला और जो गढ़ होता है, इनके नाम आपने सुने होंगे, तो ये थोड़े से जिसको आप कहेंगे कि दुर्ग की तुलना में ये एक थोड़ी निम्न श्रेणी में आ जाते हैं, ठीक है। तो हमें दुर्गों के बारे में पढ़ना है। अब देखते हैं दुर्गों के प्रकार कितने हैं। देखिए, चाणक्य जो हैं, चाणक्य का नाम आपने सुना होगा, जिन्होंने अर्थशास्त्र को लिखा है। उन्होंने एक साप्तांग सिद्धांत दिया था अपने अर्थशास्त्र की किताब में। उस सिद्धांत के अनुसार देखिए क्या है कि दुर्ग के चार प्रकार उन्होंने दिए हैं, ठीक है। सबसे पहले तो साप्तांग सिद्धांत के अंदर वो सात चीज़ों के नाम बताते हैं, जिसमें कि राजा हो गया, उसके अमात्य हो गए, उसके सेना हो गई, उसके दुर्ग हो गए, ठीक है। उनके बारे में वो बताता है कि इनका इंपॉर्टेंस क्या-क्या है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस अगर चाणक्य किसी चीज़ को देता है राजा के बाद में, तो वो देता है उसके दुर्ग को। दुर्ग जितना पावरफुल होगा, ठीक है, उतना ही पावरफुल उसका राजा होगा और उतना ही पावरफुल उसका किंगडम होगा, यानी कि उसका साम्राज्य होगा। तो ये एक बेसिक सी बात है और इसके अनुसार हम देख लेते हैं। देखिए, इनके नाम आपको याद नहीं करने, सिर्फ एक कैटेगरी है जिससे कि आपको पता रहे कि किले कितने प्रकार के, सॉरी दुर्ग कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए, एक होता है जल दुर्ग या औदक दुर्ग। जल दुर्ग को औदक दुर्ग भी कहते हैं और नाम से ही सिद्ध है कि जिसके चारों ओर पानी हो उसको कहते हैं जल दुर्ग। एक होता है वन दुर्ग, यानी कि जो जंगल में बना हुआ हो, जिसके चारों ओर जंगल हो। एक होता है धानवन दुर्ग। धानवन का मतलब होता है मरुस्थल, यानी कि डेजर्ट, जिसके चारों ओर डेजर्ट हो उसको कहते हैं धानवन दुर्ग। एक होता है गिरी या पर्वत दुर्ग, यानी कि जो पहाड़ी पे बना हुआ हो उसको कहते हैं गिरी या पर्वत दुर्ग। इसी प्रकार से देखिए, चाणक्य के अलावा एक व्यक्ति और हैं जिन्होंने शुक्र नीति में जो है दुर्गों के नौ प्रकार दे रखे हैं, यानी कि दुर्गों को नौ तरीके से क्लासीफाई किया गया है। और वो नौ तरीके, जो नौ प्रकार हैं वो कौन-कौन से हैं? तो चार प्रकार तो आप यही वाले याद रखेंगे, जल दुर्ग, वन दुर्ग, धानवन दुर्ग और गिरी दुर्ग। उसके अलावा पांच जो प्रकार हैं उनको देख लेते हैं। एक है छठा जो है वो है सैन्य दुर्ग। सैन्य दुर्ग सबसे सर्वश्रेष्ठ क्वालिटी का दुर्ग माना जाता है। इसमें होता क्या है कि चारों ओर चतुरंगिनी सेना जो है उसको यहाँ पर जो है लगाया जा सकता है, ठीक है, यानी कि चतुरंगिनी सेना से जो है घिरा हुआ रहता है, इसलिए इसको सर्वश्रेष्ठ कोटि का दुर्ग जो है वो कहा जाता है। राजस्थान में इस कोटि का जो दुर्ग है वो है चित्तौड़गढ़ का किला। तो चित्तौड़गढ़ का जो दुर्ग है उसको सैन्य दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है, इसलिए कहते हैं देखिए कि गढ़ तो गढ़ चित्तौड़गढ़, बाकी सब गढ़ैया, तो वो इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये सर्वश्रेष्ठ कोटि का दुर्ग है। फिर आता है आपका पारिक दुर्ग। अब देखिए पारिक दुर्ग याद करना आसान है, इसके लास्ट में आ रहा है ख, ख का अर्थ होता है जिसके चारों ओर खाई हो, उसको कहते हैं पारिक दुर्ग।
नेक्स्ट आता है पारिद दुर्ग। पारिद दुर्ग का मतलब होता है जिसके चारों ओर ऊँची दीवारें दीवारें या परकोटा हो, उसको हम कहते हैं पारिद दुर्ग। फिर आता है आपका एरण दुर्ग। एरण दुर्ग का अर्थ होता है जिसमें गिरी और वन दुर्ग दोनों सम्मिलित हों, उसको कहते हैं एरण दुर्ग। यानी कि ऐसा दुर्ग जो कि जंगल में भी है और पहाड़ पे भी स्थित है, उसको कहते हैं एरण दुर्ग। लास्ट आपकी कैटेगरी है जिसको हम कहते हैं स्थल दुर्ग, यानी कि जो समतल भूमि पे बना हुआ हो उसको हम कहते हैं स्थल दुर्ग। फ्रेंड्स, आपको ये सारे याद नहीं करने हैं कैटेगरीज, ये सिर्फ आपकी अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाने के लिए हैं, ठीक है। अगर आपको कोई कहे औदक दुर्ग तो आपको पता होना चाहिए उसको जल दुर्ग कहते हैं। अगर आपको कोई कहे धानवन दुर्ग तो आपको पता होना चाहिए कि मरुस्थल के अंदर बना हुआ दुर्ग है। अगर आपको कोई कहे कि ये पारिद दुर्ग है तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसा किला है, ऐसा दुर्ग है जिसके चारों ओर जो है दीवारों का परकोटा बना हुआ है, ठीक है। तो ये आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए ये जो है चीज़ें हैं ये बताई गई हैं। अब देखिए, मैं आपको थोड़ा आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और बता दूँ कि आरएस में जो क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि पिछले साल एक क्वेश्चन आया था मेंस के अंदर, रणथंभौर किले के ऊपर आपको फाइव नंबर के अंदर फाइव मार्क्स का एक क्वेश्चन आया था, सिर्फ लिखा हुआ था रणथंभौर का किला। तो अब आपको क्या करना है कि रणथंभौर किला का जो स्थापत्य है, जो भी उसके ऐतिहासिक चीज़ें हैं, उन सभी का विवरण उसके अंदर लिखना था। प्रीलिम्स की अगर मैं बात करूँ तो प्रीलिम्स के अंदर एक सवाल आया था, कुंभलगढ़ का किला किस डिस्ट्रिक्ट के अंदर यानी किस ज़िले के अंदर स्थित है, तो वो आपको पता होना चाहिए कि राजसमंद डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये स्थित है। तो इस तरीके के सवाल जो है हमारे आरएस के अंदर पूछे जाते हैं, तो इसका थोड़ा सा आप आइडिया रखिएगा। नाउ हम स्टार्ट करते हैं कि दुर्ग जो है कितने दुर्ग आपको पढ़ने हैं। ढाई सौ के करीब दुर्ग है, लेकिन सारे नहीं पढ़ने हैं, कितने पढ़ने हैं मैं बता दूंगी आपको। अब दुर्गों को आगे पढ़ने से पहले दो अन्य प्रकार के दुर्ग और होते हैं, जिसको पहले को कहते हैं कमरकोट दुर्ग, यानी कि ऐसा दुर्ग जिसके चारों ओर दोहरा परकोटा हो, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए ये किला है, इसके चारों ओर ये दीवार है, एक और डबल दीवार अगर इसके आगे खिंची हुई है, यानी कि डबल हो गया ये, इसको कहते हैं कमरकोट। तो जिसके चारों ओर जो है दोहरा परकोटा हो उसको कहते हैं कमरकोट दुर्ग। फिर एक होता है कुमठ दुर्ग। कुमठ दुर्ग होता है जिसके जिस दुर्ग में कुमठ नामक वनस्पति जो है वो पाई जाती है, उसे कहते हैं कुमठ दुर्ग, ठीक है। तो अब चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए दोस्तों, किलों को पढ़ने का कई तरीके हैं। कोई लोग कैसे पढ़ते हैं कि वो पहले तो श्रेणी देख लेंगे, जल दुर्ग कौन कौन से हैं सारे रट लो, धानवन दुर्ग कौन कौन से हैं उनको याद कर लो, और जो अपने गिरी दुर्ग कौन कौन से हैं राजस्थान में उनको याद कर लो। ये बहुत बैड आइडिया है। बैड आइडिया इसलिए है क्योंकि कई दुर्ग ऐसे हैं जो कि आपके एरण दुर्ग में भी आ रहे हैं, आपके गिरी दुर्ग में भी आ रहे हैं और आपके स्थल दुर्ग में भी आ रहे हैं, तीन तीन श्रेणियों में आ रहे हैं। कुछ दुर्ग ऐसे हैं जो दो दो श्रेणियों में आ रहे हैं, तो उनको आप कैसे पढ़ेंगे, फिर उनको आप कैसे याद रख पाएंगे। तो ये आइडिया बहुत बेकार है कि अगर आप कैटेगरी के हिसाब से पढ़ते हैं तो आप यहाँ गलती कर जाएंगे। दूसरा आपका आता है कि आप पहले बेसिक से तीन चार दुर्गों को अच्छी तरीके से पकड़ रखिए, ताकि आपको उनसे संबंधित फैक्ट अगर आपको याद हैं तो बाकी के बचे हुए दुर्ग जो हैं, जो कि लेस इंपॉर्टेंट हैं, उनको आप याद करने में आपको आसानी रहे। ये वाली टेक्निक मुझे अच्छी लगती है, इसलिए मैं आपको इसी टेक्निक से बताऊंगी।
पहले हम देख लेंगे कि हमारे नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट राजस्थान के यहाँ पर कौन कौन से इंपॉर्टेंट किले हैं। उसके बाद में हम उनको पढ़ेंगे। सेकंड वीडियो में जब हम पढ़ेंगे तो हम पढ़ेंगे मारवाड़ के किले, मेवाड़ के किले, थड़ी वाले किले और शेखावटी वाले किले, ठीक है। ये वर्गीकरण हम पढ़ेंगे। वर्गीकरण क्योंकि फिर आपको याद करना जो है काफ़ी आसान हो जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला किला जो है हम जो शुरू करने वाले हैं वो है आपका राजस्थान के नॉर्थ में, यानी कि उत्तर के अंदर स्थित भटनेर का किला, भटनेर दुर्ग, ठीक है। ये मैप भी आप एक बार देखिए। देखिए भटनेर का जो किला है इसको हम कहते हैं उत्तरी प्रवेश द्वार का रक्षक, ठीक है। यानी कि उत्तर से जो भी आक्रमण हुआ है वो सबसे पहले किसने झेले? भटनेर के किले ने। उसके अलावा अगर आप पश्चिम का रक्षक कहेंगे तो वो है जैसलमेर का दुर्ग। अगर आप दक्षिण का जो है रक्षक अगर किसी दुर्ग को कहेंगे तो वह है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग। और अगर आप कहेंगे कि पूर्वी जो द्वार है वहाँ का रक्षक कौन है तो वो है लोहागढ़ का दुर्ग, ठीक है। तो ये इस प्रकार से आपको सारी चीज़ें याद करनी है। तो मैं पहले इन चारों दुर्गों को पढ़ाऊंगी और उसके बाद में मारवाड़, मारवाड़, मेवाड़ और सॉरी मेवाड़ और उसके बाद में शेखावाटी, इस तरह तरीके से जो है हम दुर्गों को पढ़ेंगे। सो फ्रेंड्स, भटनेर का किला जो है वो आपके हनुमानगढ़ के अंदर स्थित है। पहले इसके बेसिक फैक्ट हम पढ़ते हैं। सबसे पुराना किला, राजस्थान का सबसे पुराना किला अगर आपसे कोई पूछे तो वो कौन सा किला है? भटनेर का किला है, ठीक है। अब इसको जो है इसकी स्थापना किसने की है? तो देखिए ये वाला जो किला है इसकी स्थापना जो है 285, क्योंकि आप देखिए सबसे पुराना किला है। अगर आपको 285 ईस्वी याद रहे तो ठीक है, नहीं तो आप इतना याद रखिएगा थर्ड सेंचुरी जो है एडी के अंदर, यानी कि तीसरी सदी के अंदर इस किले का निर्माण किया गया था। अब इसका नाम जो है, इस नाम से आपको पता चलना चाहिए कि इसको बनाया किसने है। तो देखिए भाटी राजा के जो पुत्र हैं भूपत, उनके द्वारा जो है इसको बनाया गया था। यानी कि जो भाटी राजपूत होते हैं उनके अंदर एक राजा थे भूपत, उनके द्वारा जो है इसको बनाया गया था। अब देखिए इस, इसको जो है, इस किले को जो है उत्तरी प्रवेश द्वार का रक्षक कहा जाता है, ये मैंने आपको बता दिया। उसके अलावा इसको जो है भाटियों की मरोड़ भी कहा जाता है, यानी कि एक मरोड़ मीन्स होता है गर्व, ठीक है, या गौरव। तो ये इसको जो है भाटियों की मरोड़ या गौरव भी कहा जाता है। नेक्स्ट आप देखिए कि राजस्थान के जो सबसे ज़्यादा आक्रमण हुए हैं वो इसी किले पे हुए हैं। ये तो बहुत नेचुरल सी चीज़ें याद रह जाएगी, क्योंकि आप देखिए कि ये सबसे नॉर्थ के अंदर ये किला सिचुएटेड है। तो जो भी आक्रमण नॉर्थ से होते होंगे सबसे ज़्यादा कहाँ कौन झेलता होगा? भटनेर का किला ही झेलता होगा, यहाँ के राजाओं को ही झेलना पड़ता होगा। तो जितने भी सबसे ज़्यादा जो आक्रमण हुए हैं राजस्थान में वो यहीं हुए हैं, इसी किले ने सहन किए हैं। और जितने भी विदेशी आक्रमण हुए हैं वो भी सबसे ज़्यादा भटनेर के दुर्ग में ही हुए हैं। तो इसको आप ध्यान रखिएगा।
अब इसके थोड़े से स्थापत्य के बारे में जान लेते हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए जानना, क्योंकि आपके syllabus में किले के बारे में तो है ही है, उसके अलावा आपको स्थापत्य भी पढ़ना है, ठीक है। तो स्थापत्य में आप देखिए कि ये धानवन दुर्ग है, यानी कि अब कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये नॉर्थ में सिचुएटेड है, यानी कि उत्तर में स्थित एक किला है, दुर्ग है, लेकिन यहाँ पर ये जो दुर्ग है ये धानवन दुर्ग है, यानी कि मरुस्थल श्रेणी का दुर्ग है। दूसरी इंपॉर्टेंट फैक्ट हमारे लिए क्या है कि ये जो दुर्ग है ये ईंटों से बना हुआ है, ठीक है, पत्थरों से नहीं बना हुआ, मिट्टी से नहीं बना हुआ, सिर्फ किससे बना हुआ है, ईंटों से बना हुआ ये दुर्ग है। कहाँ पर ये किस ज़िले के अंदर ये सिचुएटेड है ये मैंने आपको बता दिया, हनुमानगढ़ ज़िले में, और यहाँ पर ये घग्गर नदी के मुहाने पर स्थित है, ठीक है। उसके अलावा देखिए इसमें क्या कुछ इतिहास की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, तो देखिए महमूद गजनवी जो था, इसका नाम आपने सुना होगा, इसने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था, जिसके ऊपर सीरियल भी बना हुआ है सोमनाथ करके। तो देखिए महमूद गजनवी जो था उसने 1001 के अंदर इस दुर्ग पर जो है अधिकार कर लिया था। फिर नेक्स्ट कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या ऐसी घटना हो गई जिसको हम याद रखें, तो देखिए 1398 के अंदर तैमूर लंग जो था उसका आक्रमण हुआ यहाँ पे, जब यहाँ के शासक थे धूलचंद जी, और यहाँ पर उसने जब आक्रमण किया तो एक आप जानते हैं साका आप जानते होंगे, जिसमें कि जो राजपूत राजा होते हैं उनको वो तब तक लड़ते हैं जब तक कि वो प्राण नहीं त्याग देते, उसको केसरिया कहते हैं। और जो महिलाएँ होती हैं वो जौहर कर लेती हैं, यानी कि अग्निकुंड में समर्पित कर देती हैं खुद को। तो ये जो आपका किला है यहाँ पर हिंदू और मुस्लिम, यानी तैमूर लंग के जो आक्रमण हुआ था उस समय हिंदू और मुस्लिम दोनों स्त्रियों ने जो है अपनी जो है शान बचाने के लिए जो जौहर की जौहर किया था, यानी कि इसके प्रमाण मिलते हैं कि हिंदू और मुस्लिम दोनों स्त्रियों ने यहाँ पर जौहर किया था। 1805 में देखिए बीकानेर के जो महाराजा है सूरत सिंह जी, ठीक है, उन्होंने इस कब्जे इस किले पर जो है अपना आधिपत्य कर लिया था। और मंगलवार के दिन क्योंकि उन्होंने इस किले को जीता था, इसीलिए उन्होंने हनुमान जी के नाम पर इस किले का नाम जो है हनुमानगढ़ रखा, यानी कि हनुमानगढ़ का किला भी इस किले को कहा जाता है। भटनेर के किले को हनुमानगढ़ का किला भी कहा जाता है। बारहवीं सदी के अंदर देखिए शालीवाहन वंश के जो वंशज थे राजा अभयराव भाटी, ये बहती नहीं है भाटी है, इन्होंने जो है इसका पुनर्निर्माण करवाया था इस किले का। अब कुछ यहाँ पर मंदिर या कुछ जो अदर स्थान है जो कि इंपॉर्टेंट है उनको देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे गोरखनाथ जी का मंदिर है। गोरखनाथ जी के बारे में मैंने आपको पढ़ाया है संत और संप्रदायों के अंदर, तो उसको आप थोड़ा रिमाइंड कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये पिक्चर है पूरी भटनेर के किले की, ये देख सकते हैं। तो देखिए ये ईंटों का बना हुआ दुर्ग है, ठीक है। इतिहास की दृष्टि से यहाँ पे महमूद गजनवी ने आक्रमण किया था, ठीक है, और इस पर कब्जा किया था। उसके अलावा 1398 में तैमूर लंग ने भी आक्रमण किया, जहाँ पे हिंदू और मुस्लिम दोनों महिलाओं ने यहाँ पर जौहर किया है। उसके अलावा जो बीकानेर के शासक है सूरत सिंह जी, उन्होंने इसको जब अपने नियंत्रण में लिया, उसके बाद में इसका नाम जो है हनुमानगढ़ का किला पड़ा, ठीक है। ये धानवन श्रेणी का दुर्ग है, इसको याद रखिएगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है।
अब जो हमारा नेक्स्ट श्रेणी का दुर्ग है जिसको हमको पढ़ना है वो है जैसलमेर का किला, ठीक है। कौन से ज़िले के अंदर है ये? जैसलमेर के अंदर। इस किले का नाम है सोनारगढ़, सोनगढ़, ठीक है। इसको हम पढ़ लेते हैं। सो दोस्तों नेक्स्ट जो हमारा किला है जिसको कि पश्चिमी प्रवेश द्वार का रक्षक कहा जाता है, जिस किले को, जिसका नाम है जैसलमेर का किला, जिसके अन्य नाम बहुत सारे हैं, बहुत ही सारे हैं जो कि मैंने ऊपर लिखे हैं, उसके अलावा भी बहुत सारे नाम हैं जिनको कि उपनाम है, नाम है, उनको आपको याद करना है, अच्छे तरीके से कंठस्थ करना है। अगर थोड़ा सा भी आप समझेंगे, थोड़ा सा भी अगर आप प्रेजेंस ऑफ माइंड के साथ में करेंगे तो आपको वैसे भी याद हो जाएंगे, मतलब ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। तो देखिए इसको कहा जाता है स्वर्णगिरी, सोनारगढ़, सोनगढ़, गोहार गोहरागढ़ और जैसलमेर का किला, ठीक है। इसके कई सारे, ये इतने सारे इसके उपनाम हैं। अब देखिए ये जो है इस दुर्ग को जो है रावल जैसल द्वारा जो है 1155 ईस्वी के अंदर जो है इसका निर्माण किया गया था। अब इसका निर्माण तो रावल जैसल भाटी जो है उनके कार्यकाल में शुरू हुआ, लेकिन जो शालिवाहन द्वितीय जो हैं उनके कार्यकाल में ये पूरा हुआ। 12 जुलाई के दिन जो है इसकी इसका इनॉग्रेशन किया गया था, यानी कि फाउंडेशन स्टोन रखा गया, इसलिए ये इसका स्थापना दिवस मान सकते हैं। और इंसल जो ऋषि हैं, ऋषि का नाम क्या है? इंसल ऋषि, इनकी सलाह पर जो है ये किला बनाया गया था। अब देखिए इस किले के कई सारे उपनाम हैं, उनको पढ़ लेते हैं पहले। तो देखिए इसको दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कहा जाता है। त्रिकुट या स्वर्णगिरी पहाड़ी पर स्थित होने के कारण जो है इसको स्वर्ण जो है स्वर्णगिरी का किला भी कहा जाता है या सोनारगढ़ भी कहा जाता है। अब देखिए इसे राजस्थान का अंडमान कहते हैं, इसी किले को राजस्थान का अंडमान कहते हैं। आप अंडमान और निकोबार आइलैंड्स के बारे में जानते ही होंगे, जो हमारे देश में जो है अंडमान और निकोबार आइलैंड्स बंगाल की खाड़ी के अंदर स्थित है। उसी प्रकार से रेगिस्तान के अंदर, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा स्थान है जो काफ़ी जो है सुदृढ़ स्थान है, इसलिए इसको कहा जाता है राजस्थान का अंडमान। इसको जो है गलियों का दुर्ग भी कहा जाता है, यानी कि जो है एक देखिए गलियों का शहर जैसलमेर को कहा जाता है और गलियों का जो दुर्ग है वो किसको कहा जाता है? जैसलमेर के किले को कहा जाता है। ऐसा क्यों कहा जाता है? क्योंकि देखिए ये एकमात्र ऐसा फोर्ट है जिसके अंदर जो है लोग काफ़ी संख्या में रहते हैं, यानी कि लिविंग फोर्ट भी इसको आप कहते हैं। हमने पीछे पढ़ा कि इसको राजस्थान का लिविंग फोर्ट कहते हैं। लिविंग फोर्ट का अर्थ यह है कि यहाँ पर एक एकमात्र ऐसा किला है जिसमें लोगों की पॉपुलेशन यानी कि रेजिडेंशियल जो पॉपुलेशन है वो सबसे ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए इसको गलियों का दुर्ग भी कहा जाता है। उसके अलावा इसके और उपनाम देखिए, इसको रेगिस्तान का गुलाब कहा जाता है। रेगिस्तान में गुलाब नहीं खिलते हैं और जो खिला हुआ है यानी कि जो गुलाब के समान प्रतीत होता है, इसलिए इसको रेगिस्तान का गुलाब कहा जाता है। इसको भाटी भट्ट किवाड़ भी कहा जाता है और पश्चिमी सीमा का प्रहरी तो मैंने आपको बताया ही था।
तो आई होप आपको ये वाले फैक्ट्स तो याद रह जाएँगे। स्वर्णगिरी, सोनारगढ़, सोनगढ़, गोहरागढ़ या फिर जैसलमेर का किला, सब के सब एक ही नाम है। इसको जो है राजस्थान का अंडमान कहते हैं, रेगिस्तान का गुलाब भी कहते हैं, ठीक है। ये हमारे राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, ठीक है, दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है, ये आप ध्यान रखिएगा। अब इसकी स्थापना किसने की थी? रावल जैसल भाटी ने की थी 1155 ईस्वी में, इसको आपको याद रखना है। अब हम इसके स्थापत्य के बारे में कुछ चीज़ें पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये जो दुर्ग है ये धानवन दुर्ग की श्रेणी में आता है, यानी कि डेजर्ट किला है ये। डेजर्ट क्यों है आपको पता ही है, डेजर्ट में बना हुआ है जैसलमेर एक जो है डेजर्ट एरिया है, तो इसलिए इसको धानवन दुर्ग की श्रेणी में रखा जाता है। ये त्रिकुट या स्वर्णगिरी पहाड़ी पर स्थित है, ठीक है, इसकी पहाड़ी का नाम याद रखिएगा, त्रिकुट या स्वर्णगिरी पहाड़ी। उसके अलावा देखिए ये जो है रेगिस्तान में अंगड़ाई लेते हुए सिंह के समान जो है वो दिखाई देता है, या फिर रेत के समुद्र में लंगर डाले हुए जहाज के समान जो है इसकी आकृति है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछ ले रेत के समुद्र में लंगर डाले हुए जहाज के समान किस दुर्ग की आकृति प्रतीत होती है, तो आपको पता होना चाहिए ये आपका जैसलमेर का दुर्ग है। नेक्स्ट है आपका जो कि सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि इस दुर्ग के अंदर किसी भी चूने का प्रयोग करके इसको नहीं बनाया गया है, यानी कि पीले पत्थरों से जो है इस दुर्ग को बनाया है और उन पत्थरों को जो है आपस में इन्होंने जोड़ जोड़ करके बनाया है, जैसे कि इस प्रकार से है तो ऐसे फंसा फंसा करके बनाया है, यानी कि चूने का प्रयोग इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं हुआ है। और इसकी जो छत है यानी कि जो रूफ है वो किससे बनी हुई है? लकड़ी से, ठीक है। और उस लकड़ी को दीमक से बचाने के लिए गौमूत्र का लेप जो है वो इसके ऊपर किया जाता था, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखे रहेगा, स्थापत्य के बारे में बहुत विशेष बात है जैसलमेर के किले के बारे में, तो ये आपको याद रखना चाहिए। उसके अलावा देखिए कि ये जो आपका दुर्ग है ये त्रिकुटाकृति का है, ठीक है, त्रिकुटाकृति इसकी है, ठीक है। और यहाँ पर 99 टावर्स हैं, टावर यानी कि बुर्ज, इसको अभी हम किला देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि बुर्ज किसे कहते हैं। तो यहाँ 99 टावर्स हैं, यानी 100 में एक कम। इसका जो प्रवेश द्वार है उसको अक्षय पोल कहा जाता है, ठीक है। और ये विश्व का एकमात्र ऐसा किला है, दुर्ग है जिसकी छत जो है वो लकड़ी की है, ये आपको पता ही है। अब देखिए इसमें जो है दोहरा परकोटा बना हुआ है जिसको कि हम कमरकोट कहते हैं, मैंने पीछे भी आपको बताया था। तो इसका जो है दोहरा परकोटा है जिसको हम क्या कहते हैं, कमरकोट। इस जो दुर्ग है इसके अंदर जाली और झरोखों का बहुत ज़्यादा काम किया गया है, ठीक है। और चीज़ें देखिए, यहाँ पर जसलू नामक एक कुआं है, जस जसलू कुआं जिसको हम कहते हैं, और कहते हैं कि ये भगवान कृष्ण द्वारा बनाया गया है। उसके अलावा यहाँ पर विश्व का सबसे प्राचीन भूमिगत संग्रहालय है, यानी कि म्यूजियम है, जिसको कि हम कहते हैं जिन भद्र सूरी ग्रंथ भंडार, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए।
उसके अलावा यहाँ एक महल है जिसको हम कहते हैं जवाहर विलास महल, ठीक है। ये यहाँ के महाराव हुए जिनको कि महाराव जवाहर सिंह कहा जाता था, वो उनका निवास स्थान था जवाहर विलास महल। और इसकी विशेषता देखिए क्या है कि ये जो जवाहर सिंह जी हैं, ये वही जवाहर सिंह जी हैं जिन्होंने कि जैसलमेर के महान क्रांतिकारी जिनका नाम था सागरमल गोपा, उनको जेल के अंदर यातना दे करके और जला करके मारा था, ठीक है। और ये जो आपका जवाहर विलास महल है, इसको इसाल बंगले के नाम से भी जाना जाता है और ये जैसलमेर की प्रथम होटल बनाई गई थी, ठीक है। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। स्थापत्य के विषय में थोड़ी और बातें देखिए, यहाँ पर एक प्रसिद्ध जैसाण तोप रखी हुई है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ मंदिर है लक्ष्मी लक्ष्मी नारायण जी का मंदिर है जो कि भाटी परिवार के कुल कुल देवता हैं। यहाँ पर कमरकोट है, ये भी मैंने आपको बता दिया। एक यहाँ पे स्वांगिया माता या जिनको आप आयड़ माता भी कहते हैं, जो कि भाटी राजवंश की कुलदेवी हैं, ठीक है। राजपूतों में अधिकतर कुलदेवी को पूजने की प्रथा रही है, यानी कि शक्ति पूजन की परंपरा रही है। तो जो भाटी राजवंश है उनकी कुलदेवी थी स्वांगिया माता जी या आयड़ माता जी, तो इनका मंदिर भी यहाँ पर स्थित है। तो अब आपको इसके एक बार रिवीजन कर लेते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो देखिए सबसे पहले तो इसके कई सारे नाम हैं, स्वर्णगिरी, सोनारगढ़ या सोनगढ़ या गौहरागढ़, ये सभी जैसलमेर के किले के ही उपनाम है। ये एक धानवन श्रेणी का दुर्ग है। रावल जैसल भाटी ने 1155 में इसकी स्थापना की थी और शालिवाहन द्वितीय ने इसके के कार्यकाल में ये किला पूरा हुआ था। इंसल ऋषि की सलाह पर इस किले को बनाया गया था। इसके कई नाम हैं, जिसे राजस्थान का अंडमान कहते हैं, रेगिस्तान का गुलाब कहते हैं। ये राजस्थान का दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। त्रिकूट या स्वर्णगिरी पहाड़ी पर यह बना हुआ है और दूर से देखने पर यह रेत के समुद्र में लंगर डाले हुए जहाज के समान दिखाई देता है, या इसको कह सकते हैं कि अंगड़ाई डाले हुए सिंह के समान भी ये दिखाई देता है। और एक इसी किले के लिए अबुल फजल, आपका ने नाम सुना होगा अबुल फजल का। अबुल फजल ने कहा था कि इस किले तक पहुंचने के लिए जो है लोहे की टांगें जो है उसकी ज़रूरत पड़ती है, यानी कि बहुत ही विषम है इस किले तक पहुंचना, ठीक है। तो उन्होंने ये बात कही थी। अब देखिए 2013 के अंदर जो है इस किले को जो है राजस्थान राजस्थान के इस किले को यूनेस्को की जो विश्व धरोहर सूची है उसके अंदर शामिल किया गया था। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये आप याद रख लीजिएगा। अब देखिए इतिहास की दृष्टि से कैसे इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर इतिहास प्रसिद्ध तीन साके हुए हैं, ठीक है, सॉरी ढाई साके हुए हैं, ठीक है, ढाई साके। ढाई साके का क्या मतलब हुआ, देखिए दो साके तो कंप्लीट हो गए, लेकिन जो तीसरा वाला साका हुआ वो इनकम्प्लीट रह गया, यानी कि पुरुषों ने तो केसरिया किया लेकिन महिलाएं जो है वो जौहर नहीं कर पाईं। तो पहला साका जो है इसकी डेट हालांकि विवादित है, लेकिन आप इतना ही ध्यान रखिएगा कि 1313 के अंदर अलाउद्दीन खिलजी और भा, भाटी शासक मूलराज के मध्य युद्ध हुआ था, जिसको कि अलाउद्दीन खिलजी ने जीत लिया। उसके अलावा 1359 में फिरोज शाह तुगलक और रावल दूदा, जिनको कि महारावल दुर्जन साल जो है उनके तरफ से ये भी लड़े थे, तो ये इनके समय में हुआ था। और तीसरा जो ढाई साका है, यानी सॉरी अर्ध साका है, वो 1550 में हुआ, ठीक है।
जो कि राव लूनकरण भाटी और कंधार के जो राजा हैं अमीर अली, उसको शरण देने के कारण ये हुआ। जो अमीर अली थे, कंधार के राजा थे और उन्होंने यहाँ पर आकर के जो राव लूणकरण भाटी है, ये राव लूणकरण भाटी जो है, ये रूठी रानी उमादे जो हैं, उन्हीं के पिता हैं, ठीक है? तो मालदेव जी के ससुर आप कह सकते हैं। तो उनको शरण देने के कारण ही ये ये फंस गए और इनको युद्ध करना पड़ा, ठीक है? तो ये हो गया इनका इतिहास पूरा। तो देखिए दोस्तों, ये पूरा किला है और आप देख लीजिए, ये जो दिख रहा है आपको, इनको कहते हैं बुर्ज यानी कि टावर्स, ठीक है? ये आपका जैसलमेर का किला है, पीले पत्थरों से निर्मित है और इसको कहते हैं बुर्ज या फिर टावर, ठीक है? नेक्स्ट जो सबसे इम्पोर्टेंट किला हम, अब हमको पढ़ना है, वो है चित्तौड़गढ़ का किला। चित्तौड़गढ़ के अंदर जो स्थित है चित्तौड़गढ़ दुर्ग, मेवाड़ के महाराणाओं ने यहाँ पर शासन किया है, सबसे महत्वपूर्ण किला है और इसके बारे में बहुत सारे फैक्ट हैं जो कि हमें याद करने हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, ये रही पिक्चर चित्तौड़गढ़ के किले की। यहाँ पे आपको कीर्ति स्तंभ, जिसको विजय स्तंभ भी कहते हैं, वो भी दिख रहा होगा और उसके अलावा ये जलाशय है यहाँ का। अब देखते हैं इसके बारे में क्या-क्या चीज़ें आपको पढ़नी है। देखिए, इस दुर्ग को सर्वश्रेष्ठ श्रेणी का दुर्ग कहा जाता है। ये सैन्य श्रेणी का दुर्ग है। हमने श्रेणियाँ पढ़ी थी शुरू में, यानी कि ऐसा दुर्ग जिसमें चारों ओर जो है आप सेनाएं लगा सकते हैं, उसको कहते हैं सैन्य सैन्य दुर्ग, जो कि सर्वश्रेष्ठ श्रेणी का दुर्ग है। इसको चित्तौड़गढ़, चित्रकूट, विचित्रकूट और गढ़ों का सिरमौर भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, ये वाला जो किला है आपका, ये वेल मछली के आकार का किला है, ठीक है। और इस किले को जो है 1734 के अंदर बप्पा रावल, जो कि गुहिल वंशीय जो है शासक रहे हैं, उन्होंने मौर्य शासक मान मौर्य जो हैं उनसे ये दुर्ग जो है 734 में जीत करके इसकी जो है स्थापना करी है, ठीक है। और कहा जाता है कि इसको चित्रांगद मौर्य ने जो है बनवाया था और 1734 में बप्पा रावल ने जो है इसको जीता था, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। उसके अलावा देखिए, राजस्थान का ये दूसरा सबसे प्राचीनतम किला है। सबसे पहला हम पढ़ चुके हैं भटनेर का किला, जो कि हनुमानगढ़ में है। दूसरा सबसे प्राचीनतम किला है चित्तौड़गढ़ का किला। ये किला क्षेत्रफल के हिसाब से तेरह किलोमीटर स्क्वायर के अंदर बना हुआ है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको ध्यान रखना है। अब देखिए इसके कुछ ज्योग्राफी के ऊपर बात करते हैं, भूगोल के ऊपर। तो देखिए अरवत अरावली पर्वतमाला जो है उसके ऊपर जो मेसा का पठार है वहाँ पर ये स्थित है। मेसा के पठार पर ये किला स्थित है और ये राजस्थान का सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है। दूसरा सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट कौन सा है? जैसलमेर का किला। लेकिन जो सबसे बड़ा लिविंग फोर्ट है वो है हमारा चित्तौड़गढ़ का किला। 2013 में विश्व विरासत सूची सूची के अंदर जो है इसको शामिल किया गया है। यूनेस्को की विश्व विरासत सूची के अंदर जो राजस्थान के किले शामिल है उसमें जैसलमेर का किला हम पढ़ चुके हैं। दूसरा किला जो है वो चित्तौड़गढ़ का है। नेक्स्ट देखिए कि इसको देश के 100 आदर्श स्थलों की सूची में भी जो है वो शामिल किया गया है।
अब दोस्तों इसके स्थापत्य के बारे में आपको पढ़ना है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ही ज़्यादा है, सबसे ज़्यादा इसी का स्थापत्य है और इसको आपको अच्छे से याद करना है कि कौन-कौन से जो मंदिर है, स्थान है और या जलाशय हैं वो यहाँ पर स्थित हैं। आपको अच्छी तरीके से उनका नाम ध्यान होने चाहिए। सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको बता चुकी हूँ, ये एक सैन्य दुर्ग की श्रेणी में आता है। राजस्थान का दक्षिण पूर्वी द्वार भी इसी दुर्ग को कहा जाता है। यहाँ पर एक विजय स्तंभ स्थित है, जिसको कि कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं, विष्णु स्तंभ भी कहते हैं, राजस्थान का गौरव भी कहते हैं, हिंदू देवी देवताओं का अजायब घर भी कहते हैं, भारतीय मूर्ति कला का विश्वकोश भी कहते हैं, राजस्थान का भीष्म भी कहते हैं, रोम की टार्जन कृति भी कहते हैं। इसी कीर्ति स्तंभ या विक्ट्री टावर को इतने सारे उपनामों से जाना जाता है। तो ये सारे उपनाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। कुछ तो नाम आसान है। विष्णु स्तंभ इसलिए कहते हैं क्योंकि देखिए जो बग, जो जिसने इसको बनाया है, यानी कि कुंभा ने, महाराणा कुंभा ने इसको बनाया था। और कहते हैं कि महाराणा कुंभा ने तो चौरासी दुर्गों की स्थापना की थी। तो ये जो विजय स्तंभ जो महाराणा कुंभा ने बनाया है, क्योंकि वो जो है विष्णु भगवान के उपासक थे और विष्णु भगवान की मूर्तियाँ यहाँ इसमें लगाई गई, इसलिए इसको विष्णु स्तंभ भी कहते हैं। राजस्थान का गौरव इसको कहा जाता है और यहाँ पे कई सारे हिंदू देवी देवताओं की मूर्तियाँ हैं, इसलिए इसको हिंदू देवी देवतियाँ, देवताओं का अजायब घर भी कहा जाता है। अजायब घर का मतलब होता है म्यूजियम। भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश कहा जाता है, रोम की टार्जन कृति कहते हैं और राजस्थान का भीष्म इसको कहा जाता है। अब देखिए इसके बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। देखिए 122 फीट ऊंचा ऊंचाई पर है ये, इसमें नौ मंजिलें हैं और 36 करोड़ मूर्तियां हैं। एक सौ सत्तावन इसके अंदर सीढ़ियां हैं और महाराणा कुंभा द्वारा जो है, महाराणा कुंभा ने मालवा के शासक महमूद खिलजी पर विजय प्राप्त करने के उपलक्ष्य में जो है इस विक्ट्री टावर यानी कि विजय स्तंभ का निर्माण पंद्रहवीं सदी में करवाया था। ये आपको ऐतिहासिक दृष्टि से याद रखना है। अब देखिए इसका जो निर्माण है वो किसने किया था, तो देखिए इसका निर्माण तो है जेता और उसके जो पुत्र थे नापा, पुंजा और पोमा, उनकी देखरेख में इसका निर्माण हुआ था। यानी कि ये इसके आर्किटेक्ट्स रहे हैं, भवन निर्माता, ठीक है, जेता, पुंजा, नापा और पोमा, ठीक है। अब इसका महत्व क्या है, इस विक्ट्री टावर का महत्व क्या है, तो देखिए राजस्थान पुलिस का जो प्रतीक चिन्ह है उसमें भी इसको इंक्लूड किया गया है। ये देख सकते हैं आप, ये राजस्थान पुलिस का प्रतीक चिन्ह है, इसके अंदर आपको ये विक्ट्री टावर दिख जाएगा। ये विक्ट्री टावर की आपकी एक इमेज है जिसके के अंदर नौ मंजिला इमारत है। अब देखिए यही जो है माध्यमिक शिक्षा बोर्ड जो है, यानी कि आपका आरबीएससी जो है, उसका प्रतीक भी इसी विक्ट्री टावर को लिया गया है। इस विक्ट्री टावर पे यानी कि विजय स्तंभ के ऊपर जो है राजस्थान का पहला एक रुपए का डाक टिकट 15 अगस्त 1949 को जो है जारी किया गया था। ये भी आपको याद रखना है। अब देखिए दोस्तों इसी प्रकार का यानी कि विक्ट्री टावर जैसा दिखने वाला ही एक और स्तंभ यहाँ पर स्थित है इसी किले के अंदर, जिसको कि कहते हैं कीर्ति जैन स्तंभ या जैन कीर्ति स्तंभ, ठीक है। इसमें जैन लगा हुआ है, थोड़ा ये ध्यान रखिएगा। ये वाला जो स्तंभ है ये पिचहत्तर फुट ऊंचा है और इसमें सात मंजिला इमारत है, जबकि उसमें कितनी थी, नौ मंजिला इमारत थी और एक सौ बाईस फीट वो ऊँचा था। ये जैन तीर्थंकर आदिनाथ जी को समर्पित है और इसका निर्माण बारहवीं सदी में करवाया गया था। ये विजय स्तंभ से पहले बना था, ये आपको ध्यान रखना है। अब थोड़ा सा किले के बारे में और जान लेते हैं। तो देखिए, इस किले के अंदर यानी कि चित्तौड़गढ़ के किले के अंदर सात अभेद्य प्रवेश द्वार हैं, ठीक है, एक नहीं सात सात द्वार हैं। अंदर जाने का जो रास्ता है वो लंबा है और सर्पीला मार्ग है, ठीक है, इसलिए इसका रास्ता बड़ा दुर्गम है, ठीक है। यहाँ कुछ दरवाजे हैं जो कि काफ़ी फेमस हैं और उन दरवाज़ों के नाम देख लेते हैं। तो देखिए, गणेश पोल, लक्ष्मण पोल, राम पोल, आनंद पोल, भैरव पोल इत्यादि करके यहाँ पर दरवाज़ों के नाम हैं। कई सारे यहाँ पर महल है, गोरा बादल महल, रानी पद्मिनी का महल, राणा कुंभा का महल, रतन सिंह का महल, बनवीर का महल, फतेह प्रकाश महल, ठीक है। फिर है यहाँ पे मंदिर कौन से इंपॉर्टेंट है, जो इंपॉर्टेंट है उनके नाम आपको याद रखने हैं। कुंभ श्याम मंदिर, ये तो महाराणा कुंभा ने बनवाया था। समिधेश्वर मंदिर ये इंपॉर्टेंट है, ये महाराणा मोकल के द्वारा बनाया गया था। तुलजा भवानी मंदिर, मीराबाई का मंदिर, श्रृंगार चंवरी, नीलकंठ महादेव और सतबीस देवरी, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, सतबीस देवरी कहाँ पर स्थित है? तो देखिए ये जो है आपके चित्तौड़गढ़ के किले में स्थित है। फिर है कालिका माता का मंदिर, वो भी यहाँ पे स्थित है। नेक्स्ट यहाँ पर जयमल और फत्ता की हवेली है, भामाशाह की हवेली है, नवलखा भंडार है और जौहर कुंड यहाँ पर स्थित है। अगर आप जिले के जल इस किले के जो जल स्रोत है उनकी बात करें तो ये देखिए कि जल यंत्र यहाँ पर स्थित है, जिसको कि अरहट भी कहते थे, ठीक है। अरहट जो जल जो जल यंत्र होता है उसको जो है अरहट के नाम से जाना जाता है। और ये आपकी यूपीएससी में भी क्वेश्चन आ चुका है 2017 या 18 के अंदर कि अरहट का क्या मतलब होता है। तो अरहट जो होता है वो जल यंत्र होता है, यानी कि जिससे जल को निकाला जाता है। यहाँ पे भीमलत कुंड है, ये पटवारी परीक्षा में पूछा जा चुका है। फिर यहाँ पर यहाँ पे रामकुंड है और चिरंगा द्योरी तालाब भी यहाँ पर स्थित है। तो ये इसके हो गए किले के जो दुर्ग है उसके प्रमुख जल स्रोत। अब कुछ इस किले के बारे में ऐतिहासिक तथ्यों की बात कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर तीन साके हुए हैं और तीनों के तीनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट हुए हैं। पहला साका जो कि हमेशा से आपको पता है अलाउद्दीन खिलजी, जो कि काफ़ी महत्वाकांक्षी राजा हुआ करता था, उसके समय में हुआ 1303 में, ठीक है। ये सन आपको याद रखना है और किसके समय हुआ, किस समय कौन राजा था, वो भी आपको याद रखना है। इसको राजस्थान का दूसरा साका कहा जाता है। पहला साका रणथंभौर के किले में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। पूछा जा सकता है कि राजस्थान का पहला साका कहाँ हुआ या दूसरा साका कहाँ पे हुआ। तो देखिए जो तेरह सौ तीन में पहला साका हुआ उस समय अलाउद्दीन खिलजी ने यहाँ पर आक्रमण किया था और राजा थे राणा रतन सिंह जी। गोरा और बादल यहाँ पर वीरगति को प्राप्त हुए और जो अलाउद्दीन खिलजी है उसने अपने बेटे के नाम पर इसका नाम खिजराबाद रखा।
और बाद में जो है ये किला जो है मुछाला मालदेव, जिसको कि मालदेव सोनगरा भी कहा जाता है, उसको ये दे दिया गया था। और आप पद्मिनी के बारे में तो जानते हैं, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। पद्मिनी के बारे में इतना सा ध्यान रखिएगा कि जो रानी पद्मिनी है वो सिंघल द्वीप यानी कि जिसको श्रीलंका कहा जाता है आज का, वहाँ के राजा गंधर्व सेन की पुत्री थी, ठीक है। दूसरा साका जो है वो गुजरात के जो सुल्तान है बहादुर शाह, उनके द्वारा किया गया। और यहाँ मेवाड़ में जो राजा थे उनका नाम था विक्रमादित्य, क्योंकि ये अल्पवयस्क थे यानी कि छोटे थे, अल्पवयस्क थे। और इनके जो आ, माता थी उनका नाम था हडी रानी कर्मावती। तो इन्होंने सहायता के लिए हुमायूं को राखी भी भेजी थी, लेकिन जब तक हुमायूं आया तब तक जो है काफ़ी कुछ आ, सेना का नुकसान हो चुका था, तो कर्मावती जी ने जौहर कर लिया। तीसरा साका भी हम सभी लोग जानते हैं, इसमें अकबर के द्वारा ही जो है ये आक्रमण किया गया 1567 के अंदर, और राजा थे यहाँ के राणा उदय सिंह जी। तो जयमल, पत्ता और कल्ला राठौड़ यहाँ पर वीरगति को प्राप्त हुए, ठीक है। सो दोस्तों यहाँ पर एक रैदास जी जो हैं यानी कि मीराबाई की जी के जो गुरु हैं उनकी छतरी यहाँ पर स्थित है। भैरव पोल पे कल्ला राठौड़ जो हैं उनकी छतरी भी स्थित है। इनको चार हाथ वाला देवता भी कहा जाता है। लोक देवता जब आप मैंने आपको पढ़ाए हैं वहाँ पर मैंने आपको कल्ला राठौड़ के बारे में पढ़ाया है, आ, क्योंकि आ, इन्होंने जो है अपने आ, जो जो अपने ऊपर जो है दूसरे एक योद्धा को लेकर के युद्ध किया था, इसलिए इनको जो है चार हाथों वाला देवता भी कहा जाता है। तो कल्ला राठौड़ की छतरी भी जो है यहाँ पे भैरव पोल पे स्थित है। तो इन छतरियों के बारे में भी याद रखिएगा और इनका जो भी जितने भी फैक्ट्स इसमें बताए गए हैं वो सारे फैक्ट्स आपको याद करने हैं, अच्छी तरीके से करने हैं। एक नहीं दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको अच्छी तरीके से याद हो जाएंगे। नेक्स्ट जो किला हमको जो हमको हमको पढ़ना है वो है लोहागढ़ का किला, जो कि भरतपुर के अंदर है, ठीक है। हालांकि देखिए जो पूर्वी पूर्वी राजस्थान का जो प्रवेश द्वार है वो आपके जो है धौलपुर को कहा जाता है, लेकिन क्योंकि यहाँ पर जो किला है वो है हमारा लोहा लोहागढ़ लोहागढ़ का किला, तो इसलिए हमको इसी किले को पढ़ना है। तो ये वाला दुर्ग जो है वो भी काफ़ी महत्वपूर्ण दुर्ग है, इसके बारे में काफ़ी सारे फैक्ट्स जो है आपको पढ़ने हैं। भरतपुर का लोहागढ़ दुर्ग आपको नाम से पता चल गया कि ये भरतपुर के अंदर है। इसको लोहागढ़ इसलिए कहा गया है क्योंकि ये जो है दुर्ग अजेय रहा है, ना तो मुगल इसको जीत पाए ना अंग्रेज़ इसको जीत पाए। और ये जो है जाट राजा थे महाराजा सूरजमल जी, उनके द्वारा इस किले का निर्माण किया गया। तो देखिए हमारे यहाँ पर जो जाट वंश है उसके दो राज्य रहे हैं, एक तो धौलपुर और एक भरतपुर, ठीक है। तो ये भी आप ध्यान में रखिएगा। तो ये जो किला है ये महाराजा सूरजमल जी के द्वारा 1733 ईस्वी के अंदर जो है ये बनाया गया था और ये राजस्थान का अंतिम निर्मित दुर्ग है। ये भी आपको याद रखना है कि अंतिम निर्मित दुर्ग है राजस्थान का। इसका जो प्रवेश द्वार है वो अत्यंत ही सुंदर है, कलात्मक है और महाराजा जवाहर सिंह जी जो है इस प्रवेश द्वार को, जो अष्टधातु का प्रवेश द्वार बना हुआ है, इसको दिल्ली से जीतकर यहाँ लाए थे, ठीक है।
अब देखिए इसकी थोड़ी सी ज्योग्राफी की यानी कि भूगोल के बारे में पढ़ लेते हैं। तो देखिए ये जो है पारिख दुर्ग की श्रेणी में आता है, ख मतलब खाई, ठीक है। तो पारिख प्लस स्थल दुर्ग की श्रेणी में आता है, यानी कि यहाँ पर चारों ओर खाई बनी हुई है जिससे कि दुर्ग की सुरक्षा की जा सके। और उस खाई के अंदर पानी है, तो वो पानी कहाँ से आता है? तो ये जो है सुजान गंगा नामक नहर का पानी है जो कि इसमें आता है। और ये जो है सुजान गंगा जो नहर है वहाँ का पानी जो है मोती झील के द्वारा जो है इसके अंदर लाया जाता है। राजस्थान में निर्मित ये अंतिम दुर्ग है, ये मैंने आपको बता दिया। हाँ, ये जो दुर्ग है ये बाहर से जो है मिट्टी का बना हुआ है, इसीलिए यहाँ पर कोई भी जब आक्रमण होता है, गोले दागे जाते हैं, तो वो उसी मिट्टी में फंस जाते हैं, अंदर नहीं जा पाते। इसलिए ये दुर्ग जो है इसको सुरक्षा प्रदान करने में इस मिट्टी से जो बने हुए बुर्ज हैं उसका बहुत ज़्यादा सहयोग है। तो ये देख लीजिए, ये बुर्ज भी जो है इसके वो मिट्टी से बने हुए हैं। नेक्स्ट आप देखिए, ये आपका पूरा किला है। अगर आप इसको पिक में देखेंगे तो ये आपको खाई यहाँ पर नज़र आ रही है और ये किला बाहर से इस प्रकार से देखने में दिखता है। यहाँ के दो प्रसिद्ध जो रक्षक हुए हैं जिनका नाम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एक तो है दुर्जन सिंह और एक माधो सिंह। कहते हैं कि अंग्रेज़ों से ये इन्होंने बहुत भीषण जो है युद्ध किया था और उसमें ये विजित भी हुए थे, इसलिए अंग्रेज़ जो है इसको जीत नहीं पाए थे। तो अंग्रेज़ और मुग़ल दोनों ही इसको नहीं जीत पाए, इसलिए इसका नाम अजय दुर्ग कहा गया है। यहाँ पर एक बुर्ज है, टावर, जो मैंने आपको पहले ही बताया, जिसको जवाहर बुर्ज कहा जाता है, जो कि यहाँ के शासक जवाहर सिंह द्वारा बनाई गई थी। और यहाँ पर जो है राज तिलक की जो परंपरा होती थी वो यहाँ पर की जाती थी, संपन्न की जाती थी। यहाँ का जो प्रवेश द्वार है उसको लोहिया पोल कहते हैं, जो कि अष्ट धातु से बना हुआ है, जो कि दिल्ली से ये जवाहर सिंह ही लेकर के आए थे। ये मैंने आपको यहाँ बताया। सो फ्रेंड्स, हमने सारे जितने भी इंपॉर्टेंट किले थे, चार किले जो हमने आज पढ़े हैं, जिनको कि नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट से हमने पढ़ना शुरू किया है। अब हम जो पढ़ेंगे वो सबसे पहले मारवाड़, फिर मेवाड़, फिर शेखावाटी और आपके थली, यहाँ के जितने भी किले हैं उनको इस प्रकार से हम पढ़ना शुरू करेंगे। क्योंकि अब जो नेक्स्ट जो किले हैं, जैसे अचलगढ़ का किला है, रणथंभौर है, कुंभलगढ़ है, उसमें कुछ विशेष इतने ज़्यादा फैक्ट्स नहीं हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट किले थे उनमें ये चार ही आते हैं, बाकी और भी इंपॉर्टेंट है लेकिन वो याद करने में आपको आसानी रहेगी। तो इस वीडियो को आप ज़रूर से देखिएगा, आपको ये कैसा लगता है कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए बताइएगा हमें। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल को ज़रूर से ज्वाइन कीजिएगा। So I am signing off for now. Thank you very much and all the very best.